असलाम वालेकूम जी आज मैं निकली हूँ कराची की ड्राइव ले रही हूँ बारिश के मौसम में ये देखें शड़क का क्या हाल हो रहा है देखें अस्मान लेकिन ये जो आप इतनी वाइब्रेशन आ रही है ये हम मारी गाड़ी रोड पे चल रही है तो इस तरह चल रही है अब आप इससे समझ सकते हैं सड़कों का क्या हाल हो रहे है ये देखें कितने प्यारे लग रहे हैं पौद्रे वगएरा साफ सुस्रे लेकिन जमीन जमीन भी बस सही है शुकर पानी नहीं खड़ा है अच्छा मैं कहा जा रही हूँ आप मेरे साथ साथ रहिएगा मैं आपको बताती हूँ मुझे असल में कुछ सामान लेना था कुछ घर का कुछ अपने लिए तो मैं लखी मैं लखी वन जा रही हूँ और आप मेरे साथ रहिएगा मैं वहाँ पे पहले कारफोर जाओंगी और मैं आपको दिखाती हूँ मैं क्या ले रही हूँ यह देखें जी लखी वन पहुंच गई मैं अल्ला का शुकर है कहीं पुझे पानी नहीं मिला रोट सारी क्लियर थी और मौसम भी बहुत अच्छा हो रहा है अब हम पार्किंग में आ गया हैं गाड़ी पार्क हो रही है और मैं एंट्रेंस की तरफ जा रही हूँ अब बी वन है यहीजी अब हम लखी वन के अंदर जा रहे हैं सबसे पहले में जाओंगी कारपोर फिर मैं आपको दिखा क्यों मैंने कारपोर से क्या है ठीक है मेरे साथ रहिएगा कि साथ साविय ट्रॉली लेकर आ रही है अब हम कारपोर में जा रहे हैं अब अब मैं आ गई हूं इतर ब्रॉसरी सेक्शन में वराइटी वराइटी जैं यहां पर एक मैंने यह मिक्स वैज ले रही हूं यहां इस पर आप फ्रोजन मिक्स वैज एक ले रही हूं और मैं ढूल रही हूं इस्पिनेच फ्रोजन इस्पिनेच वह उंजे नहीं नजर आ रही है एक मैंनी यह लिया है चिकन पाइस सैंड्विच बनाने के लिए एक्स्क्यूज मी इस पर प्राइस नहीं लिखी लिए अब मैं इधर आ गई हूं चीज के सेक्शन में आप देख रहे हैं चीज की वराइटी इतनी वराइटी है कि बस इनसान देखता जाए बस देखता जाए देखता जाए मैं कॉटे चीज जूम रही हूं जो कि मुझे नहीं नजर आ रही है अब ऐसा नहीं कि मुझे यहां पर कॉटे चीज ना मिले मैं खास तोर से उसके लिए आई हूं चले मैं पता करती हूं अब मैं इधर आगे हूँ सोप के सेक्शन में लिखिन मुझे जो सोप चाहिए वो मेडिकेटेड है मुझे या नजर नहीं आ रहा एक्नी एड यहां के सारे डेसी सोप है आए अगले रो में देखती हूँ अब मैं जा रही हूँ डॉलर वर्ल्ड जो है शॉप पहले इन्होंने खोला था तो रखा था टेन डॉलर शॉप अब इन्होंने नामची इंच करेके डॉलर वर्ल्ड कर दिया है चले देखते हैं यहां मुझे क्या मिलता है जो मिलेगा वो मैं आपको करजा कर अपने चॉपिंग हॉल में डिखाऊंगी अब हम यहां पर लगी वन के फूट कोट में यह गपा चार्ट और दही बड़े इन्जोई कर रहें बहुत अच्छे हैं बिल्कुल होममेड लग रहे हैं स्टैंडर्ट के हैं मैं रिकमेंड करूंगी कि आप भी आए तो ट्राइब करें